Good evening to all students, welcome to science heaven. आप सभी का स्वागत है और कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी यहाँ पर अच्छे होंगे। जल्दी से सभी स्टूडेंट्स आ जाइए। और आज का जो टॉपिक है वह टॉपिक वाइज ही है, यानी कि काफ़ी बच्चे यहाँ पर कह रहे थे कि मैम टॉपिक वाइज क्वेश्चन आप लोग सभी करवाइए, तो बिल्कुल टॉपिक वाइज ही आपका यहाँ पर क्वेश्चन है। और आज हम यहाँ पर बात करेंगे सभी तरह के इन्वेंशंस के बारे में, ठीक है। तो जल्दी से आ जाइए फटाफट से। हैप्पी किंग, माइकल, दानिश, सभी को नमस्ते। दिवाकर पाल नमस्ते बेटा। चलो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। दुर्गा प्रसाद काफी दिन बाद आए हो आप, तो क्लास को हम यहाँ पर जल्दी से स्टार्ट करते हैं। ओके ठीक है। Simran good evening, good evening. और अगर आप सभी को मेरी क्लास अच्छी लगती है तो आप सभी मुझे Unacademy एप्लीकेशन में फॉलो कर सकते हैं। सुबह के 10 बजे सब्सक्रिप्शन बेस्ड क्लास यहाँ पर होती है और साथ में अगर आप देखते हैं तो उसके बाद आप देखेंगे कि दिन में 1 बजे मेरी Unacademy एप्लीकेशन में भी क्लास होती है, तो आप सभी मुझे वहाँ पर फॉलो कर सकते हैं और फ्री में क्लास देख सकते हैं। और अगर मेरी क्लास आपको अच्छी लगती है तो आप सभी रेलवे कैटेगरी में जाइएगा और मुझे फॉलो कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं लाइव आऊँ तो आपके पास नोटिफिकेशन जा सके। मेरा जो कोड है वो है अमृता एस, जिसका यूज़ करने से आप लोगों को टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा अगर आप कोई भी कोर्स परचेज करते हैं, मेरा या फिर किसी का भी, ठीक है। चलिए, इसके अलावा अगर आप एसएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, बैंक की प्रिपरेशन कर रहे हैं, रेलवे की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो भी आप क्या कर सकते हैं, बहुत अच्छे से वहां पर पढ़ सकते हैं और अपने मन के हिसाब से सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। एसएससी वाले जो बच्चे हैं उनके लिए काफ़ी अभी यहाँ पर डिस्काउंट चल रहा है, एक साल का सब्सक्रिप्शन लेने पर दो महीने का, और इसके साथ साथ दो साल का सब्सक्रिप्शन लेने पर चार महीने की जो क्लास है वह फ्री में यहाँ पर आपको मिल जाती है, ठीक है। चलो हाँ, इसके अलावा अगर आप देखो तो फ्री स्कॉलरशिप प्रोग्राम भी होता है। एसएससी वाले जो स्टूडेंट्स हैं, एक यहाँ पे क्विज खेला जाता है, पचास मिनट में थर्टी सिक्स क्वेश्चंस दिए जाते हैं। तो पहले यह सिर्फ इंग्लिश में होता था, लेकिन अब हिंदी में भी यह होने लगा है। तो हिंदी मीडियम के जो बच्चे हैं उनके लिए बहुत अच्छा यह हो जाएगा। और हर संडे बारह बजे यहाँ पर यह टेस्ट होता है, एनरोलमेंट होता है। आप अमृता एस कोड अगर यूज़ करते हैं तो आप फ्री में ही इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। चलिए, तो क्लास को हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। अच्छा ठीक है, हैप्पी किंग, thank you. सबसे पहले यहाँ पर हम देखेंगे आज का पहला क्वेश्चन, और आज का जो पहला क्वेश्चन है वह क्या है, आप सभी को इसके बारे में बहुत अच्छे से यहाँ पर पता होगा, ठीक है। राम अख्तर नमस्ते बेटा, सभी को नमस्ते। गणेश, सभी को नमस्ते। सबसे पहले जो पहला क्वेश्चन लिखा हुआ है वो है who invented the ball आपका जो बॉल पॉइंट पेन है यह किसने यहाँ पर बनाया है, यह किसने यहाँ पर बनाया है? ठीक है दिलखुश, ठीक है डी जी बी उड़ीसा, सभी को नमस्ते। चलिए फटाफट से बता दीजिए यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, बताइए फटाफट से कौन सा आंसर यहाँ पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। काफी बच्चे यहाँ पर वाटरमैन ब्रदर बना बता रहे हैं, देखते हैं कितने बच्चों का आंसर यहाँ पर सही होता है। Take your time, take your time, कुछ गड़बड़ भी आप यहाँ पर बता सकते हैं। चलिए जल्दी से बताइए, who invented the ball pen, जल्दी से बता दो यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। मुझे पता था कि बच्चे देखा देखी बहुत ज्यादा करते हैं और आंसर जो है वह ए आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। तो फटाफट से आप यहाँ पर करिए कि ए आंसर यहाँ पर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। वाटरमैन ब्रदर्स यहाँ पर सही आंसर नहीं है, यहाँ पर आंसर है आपका बायरो ब्रदर्स। क्या आंसर हो जाएगा? बायरो ब्रदर्स। ठीक है खुशबू, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, थैंक यू सो मच। ठीक है ब्रिजेश, माइकल, हैप्पी सिंह, चितरंजन, विकास। अब काफी बच्चे जो कह रहे हैं ना वह कह रहे हैं यहाँ पर वाटर, एक्चुअली सभी बच्चे यहाँ कह रहे हैं। ठीक है राम, बहुत बढ़िया, त्रिलोचन नमस्ते। तो बच्चों अगर आप यहाँ पर बात करते हैं तो जो आपका क्वेश्चन है, who invented the ball point pen, Biro brothers, Waterman brothers, Big brothers, Wright brothers. तो बच्चों आंसर की अगर आप यहाँ पर बात करते हैं तो आंसर जो होगा वह बायरो ब्रदर्स होगा। दो ब्रदर थे यहाँ पर जिनका एक का नाम था यहाँ पर लास्लो और एक का नाम था ग्रीगर बायरो। ठीक है, और इन्हीं दोनों ने यहाँ पर बॉल पॉइंट पेन यहाँ पर बनाया था। अब ये जो आप लोग सभी बच्चे यहाँ पर वाटर, ठीक है ठीक है किंग, और जो यहाँ पर वाटरमैन वाटरमैन कह रहे हैं बेटा उन्होंने फाउंटेन पेन बनाया था। दोनों में अंतर है, दोनों में अंतर है। ठीक है ठीक है अनिप, अनुप, दोनों में अंतर है। ठीक है बच्चा, ठीक है लाइफ टेक। तो पहले ही क्वेश्चन में तुमने दुर्गति काट दी यहाँ पर। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट करते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका वो है, in which decade was the first solid state integrated circuit demonstrated. किस दशक में पहला ठोस पहला ठोस एकीकृत सर्किट प्रदर्शित किया गया था? चलिए चलिए आंसर करना है आप सभी को। ठीक है इंदिरा आईपीएस नमस्ते, सभी को नमस्ते बेटा, सबसे बातचीत करूंगी। नमस्ते वर्षा, सभी से बातचीत करूंगी। अभी पहले पढ़ाई पे यहाँ पर ध्यान हम देंगे। In which decade was the first solid state integrated circuit demonstrated? 1950, 1960, 1970, 1980s. Very good evening Rahul, सभी को नमस्ते। बताइए फटाफट से कौन सा आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा।
वेरी गुड। आंसर की अगर आप यहाँ पे बात करते हैं, ठीक है दुर्गा प्रसाद, बहुत बढ़िया। आंसर की अगर आप यहाँ पे बात करते हैं तो आंसर क्या हो जाएगा? ए आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, 1950s। क्या? 1950s, ठीक है। अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो क्या था कि 12 सितंबर 1958 की बात है। उस टाइम पर अगर आप देखें तो जैक कीवे नाम के एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने सबसे पहले यहाँ पर इसके ऊपर वर्क करके दिखाया था, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे बात करें तो इंटीग्रेटेड सर्किट सबसे पहले आपको बताना है कब बना था, 1958 में यहाँ पर बना था, ठीक है। चलो ठीक है अख्तर, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर what is J B Dunlop invented. अगर आप यहाँ पर बात करते हैं तो जो जेबी डनलोप है उन्होंने किसका आविष्कार यहाँ पर किया था, किसका आविष्कार यहाँ पर किया था? ठीक है सिमरन, चलो जल्दी से बता देना है यहाँ पर। बहुत बढ़िया दुर्गा, ठीक है मीत, जल्दी से आंसर करेंगे बच्चों यहाँ पर कौन सा आंसर आप लोगों का यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। वेरी गुड आंसर, आंसर जो है माइकल, वेरी गुड। आंसर की अगर आप यहाँ पर बात करते हैं तो आंसर क्या होगा? ए आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, न्यूमेटिक रबर टायर। जो हवा भरी रबर की जो टायर होती है उसको बनाने का काम यहाँ पर किसने किया था? जे बी डनलोप ने यहाँ पर किया था, ठीक है, रबर टायर, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अब इसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर कि which scientist discover the radioactive element radium. आज दिन में ही मैंने पढ़ाया था यह क्वेश्चन, है ना, कि ऐसे कौन से साइंटिस्ट है जिसने सबसे पहले यहाँ पर रेडियम नाम का तत्व जो कि रेडियो एक्टिव है उसकी यहाँ पर खोज की थी। देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पर सही आंसर बताते हैं। बहुत बढ़िया, वेरी गुड बच्चा। आंसर की अगर आप यहाँ पर बात करें तो आंसर क्या हो जाएगा? मैडम मैरी क्यूरी। तो अगर हम यहाँ पर बात करें तो क्यूरी जी थी जिन्होंने सबसे पहले यहाँ पर रेडियम का क्या किया था, डिस्कवरी की थी। अब हम यहाँ पर जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो है when was barb wire patented. जो यहाँ पर बार्ब वायर है वह सबसे पहले कब यहाँ पर पेटेंट कराया गया था। पेटेंट कराने का मतलब होता है अपने नाम करा लेना, है ना, अपने नाम करा लेना। चलो जल्दी से बात करेंगे। हाँ बिल्कुल बेटा, क्यूरी परिवार जो था ना उसमें से काफी लोगों को नोबेल पुरस्कार मिला था और जोड़े में मिला था, जैसे पति पत्नी के जोड़े में, भाई बहन के जोड़े में, ऐसे, ठीक है। चलो जल्दी से बताना है फिफ्थ का कौन सा आंसर होगा। वेरी गुड, नाइन यहाँ पे हो जाएगा 1874। क्या हो जाएगा? 1874 यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद हम जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आप यहाँ पर देखेंगे कि what is the name of the Caltech seismologist who invented the scale used to measure the magnitude of the earthquake. जो भी यहाँ पर अर्थक्वेक आता है, जो भी यहाँ पर भूकंप आता है, उसका मैग्नीट्यूड नापने के लिए जो यहाँ पर कैलटेक सिस्मोलॉजिस्ट थे उनका क्या नाम था जिन्होंने यह पैमाना यहाँ पर तैयार किया था। चलिए जल्दी से आंसर करना है आप लोगों को सिक्स्थ का, कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। वेरी गुड। आंसर की अगर आप यहाँ पर बात करते हैं तो आंसर क्या हो जाएगा, चार्ल्स रिक्टर। तो आप सभी यहाँ पर अंदाजा लगा चुके होंगे कि जो भूकंप होता है उसका मैग्नीट्यूड नापने के लिए, फ्रीक्वेंसी नापने के लिए हम सभी रेक्टर पैमाने का यूज करते हैं। तो यही ऐसे सिस्मोलॉजिस्ट थे जिन्होंने यहाँ पर क्या किया था, आप बताएंगे, अर्थक्वेक को नापने के लिए इन्होंने ही स्केल यहाँ पर बनाया था, उसका मैग्नीट्यूड और फ्रीक्वेंसी नापने के लिए। ठीक है, चलो अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। नेक्स्ट है आपका James Watt invented. Last time भी मैंने आपको बताया था, अगर आप सभी एप्लीकेशन की क्लास यहाँ पर करते हैं तो आप सभी को बहुत अच्छे से पता होगा। तो जेम्स वॉट ने यहाँ पर किसका आविष्कार किया था? चलिए जल्दी से आंसर करना है। वेरी गुड, ठीक है, लड़ाई झगड़ा नहीं करना है, ठीक है। Rudra, IPS, happy king, Simran, Hrithik, चलो जल्दी से बताएंगे। वेरी गुड। और आंसर की अगर आप यहाँ पर बात कर रहे हैं तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, डी आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। इन्होंने ही सबसे पहले भाप का इंजन, स्टीम इंजन बनाया, जिसको बहुत सारी मशीन में यूज किया गया। और बाद में जब आप ट्रेन के बारे में बात करते हैं तो उसके इंजन में भी सेम इसी भाप के इंजन को ही यहाँ पर प्रयोग किया गया और यह देखा गया कि बहुत ज़्यादा एनर्जी इससे यहाँ पर हमें मिलती है कोई भी कार्य कराने के लिए। अब नेक्स्ट देखते हैं, where is the village of Braunstone after which the famous pickle is named. अगर हम यहाँ पर बात करें तो ब्रोस्टोन गांव कहाँ है जिसके नाम पर प्रसिद्ध अचार का नाम यहाँ पर पड़ा है। चलिए जल्दी से आंसर करेंगे, कौन सा आंसर सही हो जाएगा? मैम क्लियर नहीं आ रहा है, क्या क्लियर नहीं आ रहा है बेटा, ये तो बता दो पहले मुझे कि देखने में क्लियर नहीं है या क्वेश्चन क्लियर नहीं हो रहा है, बताइए जल्दी से। Where is the village of the Braunstone after which the famous pickle is named. चलिए जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पर, कौन सा आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा? यार्क शाकर। अच्छा, एक बच्चे ने कहा है यहाँ पर यार्क शाकर। ओके, आगे हम यहाँ पर देखते हैं, किधर गया दूसरे किधर? अच्छा, सिमरन की बातें चल रही हैं यहाँ पर खूब ज्यादा। चलो बच्चों जल्दी से बताएंगे इसका आंसर, कौन सा आंसर सही होगा। तो डियर स्टूडेंट्स आंसर की अगर आप यहाँ पे बात करते हैं तो आंसर क्या हो जाएगा? सी आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। स्टाफ रोडशर, स्टाफ रोडशर यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है बलवंत नमस्ते, सभी को नमस्ते। चलिए अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो आपका क्वेश्चन है वो है जेट इंजन का आविष्कार किसने किया था? यहाँ पे अगर बात की जाती है जेट इंजन का आविष्कार किसने किया था, देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पर सही आंसर करते हैं। जल्दी से बता दीजिए। कोई बात नहीं दिल खुश, क्वेश्चन क्लियर नहीं दिख रहा है बेटा, मेरे तो लैपटॉप में बिल्कुल एकदम चकाचक दिख रहा है, एकदम बढ़िया। ठीक है, ठीक है दानिश। अगर आप यहाँ पर बात करते हैं नाइन्थ के बारे में तो आंसर यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा? सर फ्रैंक विटल यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा। तो ए आंसर अगर आप देखते हैं तो ए आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। What invention caused many death while testing it? ऐसा कौन सा यहाँ पर एक डायनामाइट है या लेडर है या रेस कार है या फिर पैराशूट है जिसका हम यहाँ पर इन्वेंशन कर रहे थे, जब हम आविष्कार कर रहे थे तो ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर मौतें दी, देखी गई थी। कुछ बच्चे नहीं नहीं बेटा ये हिस्ट्री नहीं है, ये इन्वेंशन के ऊपर है, है ना। जो भी आविष्कार हुए हैं, जितने भी जितने भी क्वेश्चन आपके टेन ईयर के क्वेश्चन पेपर्स हैं आपके एसएससी, पीसीएस और आपका सीबीटी वन, सीबीटी टू, एनटीपीसी के एग्जाम में, ग्रुप डी के एग्जाम में और आपके एसएससी, जीडी के एग्जाम में, डिफेंस के एग्जाम में, जो कुछ भी आप पूछा जाता है इन्वेंशन के ऊपर वो सारा मैं यहाँ पर इकट्ठा करके लाई हूँ। चलो जल्दी से बताइए कौन सा आंसर होगा। आंसर की अगर आप यहाँ पे बात करें तो आंसर हो जाएगा पैराशूट। क्या आंसर हो जाएगा? पैराशूट। आप सभी को पता है कि जो पैराशूट है उसमें ऊंचाई से कूदना पड़ता है और अगर वह अनफॉर्चुनेटली सही टाइम पर नहीं खुला तो फिर आप हमेशा के लिए ऊपर पहुंच जाते हैं, है ना। चलो अब इसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। Who invented gun powder? अगर आप यहाँ पर गन पाउडर के बारे में बात करते हैं तो गन पाउडर का आविष्कार किसने किया था? गन पाउडर का आविष्कार यहाँ पर किसने किया था? चलो चलिए आंसर करेंगे यहाँ पर कौन सा आंसर आपका बिल्कुल सही होगा। और जितने भी नए बच्चे मुझसे यहाँ पर जुड़े हैं एक बार क्लास को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से सब्सक्राइब भी कर दीजिए। और प्यारे बच्चों यहाँ पे जो इलेवेंथ है उसका आंसर यहाँ पर क्या होगा? सी आंसर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। तो फटाफट से आप यहाँ पे नोट कर लेंगे कि आंसर क्या हो जाएगा, बेकन।
रोगर बैकन यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है ब्रिजेश, वेरी गुड। प्रद्युम्न, सभी का आंसर बहुत अच्छा आ रहा है। नंदन, चितरंजन, सभी का आंसर बढ़िया है। ठीक है त्रिलोचन, अनुप बहुत बढ़िया। ठीक है स्नेहा गुप्ता और अज्ञा का भी आंसर बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कि until Victorian time chocolate was thought of as a drink, when did the first chocolate bar appear? तो जब हम यहाँ पर बात करते हैं विक्टोरिया के समय का, तो विक्टोरिया के समय तक चॉकलेट को पिया जाता था, गरम गरम पिया जाता था। जैसे चोको लावा केक आप सभी ने खाया होगा, तो उसके अंदर गरम गरम सा चॉकलेट रहता है, तो वैसे ही एक पेय के रूप में उसको पिया जाता था। तो जो चॉकलेट की जो बार आई, जो आप चॉकलेट आप खाते हो वो बार है, है ना, इस तरीके से एक बार होती है। ठीक है, तो अगर यहाँ पे बात करें तो चॉकलेट अब एक बार के रूप में कब यहाँ पर दिखाई दी थी, कब यहाँ पर दिखाई दी थी? चलिए जल्दी से आंसर करेंगे इसका, यहाँ पर कौन सा आंसर होगा? तो प्यारे बच्चों इसका जो आंसर है वो है there is no sure date. अभी तक इसका कोई निश्चित तारीख नहीं पता है, लेकिन बस इतना पता है कि विक्टोरिया के शासनकाल पर ही यह पेय पदार्थ से बार बन गई थी, चॉकलेट बार यहाँ पर बन गई थी। ठीक है, नमस्ते बेटा आदित्य, नमस्ते सभी को, नमस्ते। चलिए ठीक है पीयूष, बहुत बढ़िया। ठीक है बच्चा, बताओ जल्दी से आदित्य, इसका आंसर क्या होगा? What now ubiquitous device was invented by the Zenith engineer Poly in 1955? अगर आप यहाँ पर बात करें तो बहुत ज़्यादा यूज किया, किया जाने वाला एक यंत्र है, एक डिवाइस है, जिसका आविष्कार 1955 में जेनिथ इंजीनियर यूजीन पॉली द्वारा किया गया था। वह क्या है, वह क्या है? देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पर सही आंसर करते हैं। चलिए, आशीष चौरसिया कह रहे हैं कि चूतिया बनाती है। बेटा जो होते हैं उनको बनाने की बिल्कुल जरूरत ही नहीं होती है, है ना। ठीक है, चलिए जल्दी से बता दीजिए यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। तो अगर आप यहाँ पर बात करते हैं तेरह के बारे में, तो आंसर जो होगा वह क्या हो जाएगा यहाँ पर, बी आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। तो अगर आप यहाँ पर बात करें तो रिमोट कंट्रोल। ठीक है, अब जैसे ये बच्चे आ रहे हैं, गाली लिख रहे हैं, ये बनाती है वो बनाती है, भाई अगर बनाती हूँ तो तुम यहाँ क्या कर रहे हो बेटा जी? हाँ, और दूसरी बात, ये तो बेचारे स्टूडेंट हैं जिनको पढ़ने से मतलब है और इसके साथ साथ इनको मेरे से कम्युनिकेट करना अच्छा लगता है। तुम क्या हो ये भी देख लो, तुम हो इसीलिए इस तरह की बातें कर रहे हो और यही तुम्हारा स्टैंडर्ड है। ठीक है, चले ठीक है नेहा, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पर देखते हैं व्हाट बेंजामिन फ्रैंकलिन इन्वेंटेड। अगर हम यहाँ पर बात करते हैं बेंजामिन फ्रैंकलिन ने यहाँ पर क्या आविष्कार किया था। चलो बच्चों जल्दी से बता देना है यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, टेक लाइफ, ठीक है दयाराम, ये भी पुराने बच्चे हैं मैम। वही तो बात है दयाराम कि इनको इतनी शर्म नहीं है कि ये बच्चे मेरे साथ दूसरे प्लेटफॉर्म पे दो से ढाई साल पढ़ते रहे और अब आकर के यहाँ पर इस तरह की बातें कर रहे हैं। कोई दिक्कत नहीं है, करो करो करो। जब दुनिया यही वर्ड तुम्हारे लिए यूज करेगी ना आशीष, तब क्या करोगे? मुझे उस चीज से भाई, मुझे तो, मैं तो अपने आप को साबित करके बैठी हूँ बेटा, ठीक है, माता पिता की नज़रों में, दुनिया की नज़रों में और टीचिंग इंडस्ट्री में भी हर कोई जानता है कि Amrita ma'am कौन है, क्या है, कैसी है, कहाँ पे उनका पास था, क्या क्या अभी उनका प्रेजेंट है, राइट। लेकिन आपने अपनी ज़िंदगी में क्या किया है वो इम्पोर्टेंट है। अभी आपने कुछ नहीं किया है सिवाय जो आपने बोला उसके सामने गिरी लगा लेना, सिर्फ इस गिरी के अलावा। चलिए आगे यहाँ पर बात करते हैं, ठीक है दीपक, जल्दी से बताइए यहाँ पर बेंजामिन फ्रैंकलिन की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं, वेरी गुड आंसर की अगर आप यहाँ पर बात करते हो तो जो आपका बाईफोकल चश्मा होता है वही इन्होंने यहाँ पर बनाया है, ठीक है दिवाकर। चलिए आगे हम यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट जो यहाँ पर क्वेश्चन है, ठीक है दिल खुश, थैंक यू बच्चा। नेक्स्ट है, this part time race car driver invented the bucket seat in 1969, who was is. अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो कुछ टाइम के लिए जो रेस कार चालक थे उन्होंने 1969 पे यहाँ पर बकेट सीट का आविष्कार किया था। वह कौन थे, वह कौन थे? चलिए चलिए आंसर कर देंगे यहाँ पर, क्या आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है आदित्य, सिमरन, दिलखुश, चलो जल्दी से बताना है, कोई बात नहीं सुधीर, अगर गलत हो रहा है तो परेशान होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, धीरे धीरे आप चीजों को यहाँ पर सीखेंगे। और आंसर की अगर आप यहाँ पर बात कर रहे हैं तो आंसर क्या हो जाएगा, ए आंसर आपका यहाँ पर फिफ्टींथ का बिल्कुल सही हो जाएगा। तो फटाफट से आप यहाँ पर नोट कर लेंगे कि आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर आपको बताना है स्टीव मैकक्वीन यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा। अब इसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। What play thing was invented by Joe McVicker in 1956? अगर आप यहाँ पर बात करें तो जो मैकविकर है उन्होंने 1956 में किस खेल का यहाँ पर आविष्कार किया था, किस खेल का यहाँ पर आविष्कार किया था? चलिए अब यही आशीष चौरसिया कह रहे हैं इतनी गाली खाने के बाद कि थ्योरी कब होती है। तो बेटा मैं आपको एक चीज बताती हूँ कि आपके लिए इस चैनल पे कोई भी जगह नहीं है। जब आप यहाँ पर अच्छे भाव से आएंगे तभी आप सात बजे थ्योरी क्लास करिए, नहीं तो कोई जरूरत नहीं है आपके जैसे बच्चे के लिए। चलो ठीक है आदित्य, चलो बेटा जल्दी से आंसर करेंगे यहाँ पर सिक्सटींथ का। आंसर की अगर आप यहाँ पर बात करते हैं तो आंसर क्या हो जाएगा? प्ले डो। ठीक है, प्ले डो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। तो फटाफट से आप यहाँ पर नोट कर लीजिए कि अगर हम यहाँ पर बात करते हैं किसके बारे में, प्ले डो के बारे में, तो जो प्ले डो है वह एक प्रकार का खेल है। ठीक है, एक प्रकार का वह खेल है। और अगर आप इसको यूट्यूब पे या फिर गूगल करते हैं यहाँ पर तो आप पाएंगे कि यह कुछ अब एनिमेटेड खेलों की तरह यहाँ पर आ गया है। गेम यह एक यहाँ पर है। ठीक है, ठीक है पीयूष, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Who was the first American female to patent her invention, a method of the weaving straw with silk? अगर हम यहाँ पे बात करें तो ऐसी पहली अमेरिका महिला कौन है जिसने आविष्कार किया था क्या कि रेशम के साथ पुआल बुआनी का एक इन्होंने आविष्कार किया था और फिर उसको अपने ही नाम से पेटेंट उन्होंने यहाँ पर करवा लिया है। चलिए जल्दी से आंसर कर देंगे यहाँ पर, कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही होगा, देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पर सही आंसर करते हैं। बताइए बेटा, जल्दी से आंसर करेंगे सेवनटीन्थ का, कौन सा आंसर सही होगा। तो प्यारे बच्चों उनका नाम था यहाँ पर मैरी किस। क्या नाम था? मैरी किस। ठीक है, और अगर आप मैरी किस के बारे में बात करें तो यह क्या काम करती थी कि जो रेशम होता है उसको पुआल के साथ बुनाई करने का काम यह यहाँ पर करती थी। और यहाँ पर आप देखेंगे कि इसके लिए इन्होंने क्या काम किया था, उसको अपने नाम से पेटेंट भी यहाँ पर इन्होंने करा लिया था। हाँ सुनील, डेली क्लास यहाँ पर होती है। ठीक है बेटा, चलिए अब इसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है हु इन्वेंटेड ग्रामोफोन। अगर आप यहाँ पर ग्रामोफोन के बारे में बात करते हैं, ठीक है पीयूष, अगर आप यहाँ पर ग्रामोफोन के बारे में बात करते हैं तो जो ग्रामोफोन है उसका आविष्कार यहाँ पर किसने किया था? चलिए जल्दी से आंसर कर देंगे यहाँ पर। नहीं हैप्पी, फालतू बातें नहीं, मुझे पता था किसी ना किसी के दिमाग में यही आएगा। ठीक है दिलखुश, माइकल, चलो जल्दी से आंसर करेंगे। ग्रामोफोन का आविष्कार किसने किया था? वेरी गुड। आंसर की अगर आप यहाँ पर बात करते हैं तो थॉमस अल्वा एडिसन, है ना। ये सब तो आपने बेटा एट्थ या नाइन्थ क्लास में आपने पढ़ा होगा, है ना, और ये सब तो आपको पता ही होगा। ठीक है सूर्यभान, बहुत बढ़िया, थैंक यू बच्चा। चलिए अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर कि what fortune item was invented by Californian furniture designer Charles Prior Hall in 1968। अगर आप यहाँ पर बात करें तो कैलिफोर्निया के निवासी जो फर्नीचर डिजाइनर हैं जिनका नाम यहाँ पर जार्ज प्रूनर हॉल है, उन्होंने 1968 में किस फर्नीचर आइटम का यहाँ पर डिजाइन किया था या फिर आविष्कार किया था? चलिए चलिए आंसर कर देंगे यहाँ पर, कौन सा आंसर सही होगा? कोई बात नहीं अविनाश, बताओ बेटा, जल्दी से आंसर करेंगे नाइनटीन्थ का, कौन सा आंसर सही होगा? तो आंसर की अगर हम यहाँ पर बात करेंगे तो आंसर हो जाएगा वाटर बेड। क्या हो जाएगा यहाँ पर आपको बताना है, वाटर बेड यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नहीं नहीं, कैप्टन चेयर नहीं है, ठीक है त्रिलोचन, तो फटाफट से यहाँ पे नोट कर लो। अच्छा, एक बच्चा यहाँ पे पूछ रहा है कि जो प्ले डो है वह क्या होता है? बेटा प्ले डो जो होता है वो आपने देखा होगा कि चिकनी मिट्टी उसमें आती है, ठीक है, और उसमें आप देखते हो कि बच्चों, छोटे छोटे से जो बच्चे होते हैं वो घर में जब खेलते हैं तो एक इस तरीके से उनके पास प्लास्टिक का एक प्लेट होता है, उस प्लेट में आम बना हुआ होता है, है ना, या फिर आ, सेब बना हुआ होता है, या फिर कोई एक जानवर बना हुआ होता है, और वो उसके ऊपर बहुत सारे डिफरेंट तरह के कलरफुल जो मिट्टी होती है, क्ले होता है, उसको भर करके वह सुंदर सुंदर सी डिज़ाइन बनाते हैं, उसी को ही यहाँ पर प्ले डो कहा जाता है। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है यहाँ पर। चलो अब हम यहाँ पर बात करते हैं वाटर बेड के बारे में। वाटर बेड क्या होता है, काफी बच्चे यहाँ पर कह रहे हैं। तो बेटा वाटर बेड कुछ नहीं है, जो आपका दीवान होता है ना, जो आजकल बहुत फेमस है दीवान नाम से ही, उसी को ही यहाँ पर वाटर प्ले कहा जाता है। पर यह है कि कई बार आप देखेंगे कि इसमें पानी भी भर दिया जाता है, तो उसी को ही आप यहाँ पर वाटर बेड कहते हैं। ठीक है, चलिए नमस्ते अक्षय, कोई बात नहीं बेटा। चलो अब इसके <laughs> ठीक है दीपक, अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका वो है मैनहट्टन परियोजना 1942 में राष्ट्रपति रूजवेल्ट द्वारा शुरू की गई थी ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि अमेरिका ने परमाणु बम विकसित करने में जर्मनों को हरा दिया है, और रूजवेल्ट ने मैनहट्टन परियोजना के वैज्ञानिक प्रमुख के रूप में किसे यहाँ पर नियुक्त किया था? देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पर सही आंसर करते हैं, फटाफट से बता दीजिए यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर आपका बिल्कुल सही होगा, बताइए फटाफट से बेटा। तो आंसर की अगर आप यहाँ पर बात करते हो तो आंसर क्या हो जाएगा, ए आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, रॉबर्ट ओपेनहाइमर। ठीक है, तो अगर आप यहाँ पर इस साइंटिस्ट के बारे में बात करते हैं तो इनको ही परमाणु बम बनाने के लिए वैज्ञानिक प्रमुख के रूप में नियुक्ति की गई थी। ठीक है, सभी का आंसर बहुत अच्छा आ रहा है, वेरी गुड ब्रिजेश, बहुत बढ़िया दिवाकर, सिमरन, आदित्य, सभी का आंसर बिल्कुल ठीक है। अब हम बात करते हैं when was the first lawn mower invented.
यहाँ पर अगर आप देखें तो पहला लॉन की घास काटने की मशीन का आविष्कार कब यहाँ पर किया गया था? आज की क्लास काफी डिफिकल्ट लग रही है। अच्छा, परेशान मत हो बेटा, क्योंकि आप पहली बार कोई नई चीज देख रहे हैं और यहाँ पर बहुत ज्यादा क्वेश्चंस मैं लेकर के आई हूँ आप लोगों के लिए, परेशान मत होइए। चलिए चलिए आंसर करेंगे यहाँ पे ट्वेंटी फर्स्ट का कौन सा आंसर सही हो जाएगा? तो आंसर आपको करना है 1830, ठीक है, 1830 के आसपास, ठीक है। चलो अब हम यहाँ पर राहुल ए आंसर होगा बच्चा, ठीक है। त्रिलोचन, आगे बढ़ते हैं। किस दशक में पहला सफल डायोड और ट्रायोड वैक्यूम ट्यूब का आविष्कार किया गया था? चलिए चलिए इस आंसर करेंगे। ये सभी क्वेश्चंस आए हुए हैं बेटा, इसलिए मैं आप लोग को करवा रही हूँ, क्योंकि अगर प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चन पेपर में जो क्वेश्चंस आते हैं उनकी बहुत संभावना होती है कि वह दो तीन साल बाद रिपीट होकर के बार बार आए, है ना, इसीलिए मैं आप लोगों को यह क्वेश्चन यहाँ पर करवा रही हूँ। बेटा ग्रामोफोन का तो मैंने आपको बता दिया ना। अच्छा अच्छा अच्छा, सॉरी सॉरी, आप पूछ रहे हो कि ग्रामोफोन क्या होता है। कौन बच्चा यहाँ पर बताएगा कि ग्रामोफोन क्या होता है? बच्चे अगर आप ग्रामोफोन के बारे में बात करते हैं तो आपने पुराने जमाने में देखा होगा मूवीज में या फिर हिस्टोरिकल जो मूवीज बनती है उसमें एक बॉक्स इस तरीके से रखा हुआ होता है, ठीक है। यहाँ पर उसके बाद एक डिस्क रखने के लिए, है ना, एक डिस्क रखने के लिए यहाँ पर एक चैम्बर बना होता है। फिर यहाँ पे इस तरीके से एक भोपू सा बना हुआ होता है, बड़ा सुंदर सा भोपू एट द सेंस कि यहाँ से आवाज आती है। और यहाँ पर फिर आप एक रोटेटेड डिस्क लगा देते हैं गानों की, म्यूजिक की, जो कुछ भी आपको सुनना है, और वह गोल गोल इस तरीके से घूमता है और एक लीड यहाँ पर होती है जो उसको टच करती है। जैसे ही वो उसको टच करती है वैसे ही आवाज यहाँ पर सुनाई देने लगती है और उसी को ही ग्रामोफोन यहाँ पर कहा जाता है, ठीक है। हाँ, भोपू जैसा ही कुछ है। चलो अब चलिए बता दो बाईसवें का कौन सा आंसर हो जाएगा। वेरी गुड, आंसर की अगर हम यहाँ पर बात करें तो डी आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, 1900 शताब्दी के आसपास, ठीक है। अच्छा ठीक है ब्रिजेश, हाँ देखो एक बच्चे ने बताया है कि 1920 मूवीज में दिखाया गया है ऐसा, बहुत बढ़िया, टेक लाइफ टीचिंग, ठीक है नीरज। आगे देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पर, who is the English physicist responsible for the Big Bang theory? Big Bang theory के बारे में किस साइंटिस्ट ने यहाँ पर बताया था? चलिए चलिए आंसर कर देंगे बच्चों। यहाँ पर कौन सा आंसर आप लोगों का बिल्कुल सही हो जाएगा? ट्वेंटी थर्ड, ट्वेंटी थर्ड की अगर आप बात करें, जल्दी से बताइए। वेरी गुड, आंसर की अगर आप यहाँ पर बात करते हो तो आंसर क्या होगा? सी आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। तो जॉर्ज गैमोव, जॉर्ज गैमोव की अगर आप यहाँ पर बात करते हैं तो यही है वह साइंटिस्ट जिन्होंने बिग बैंग थ्योरी के बारे में बताया था, यानी कि जहां से ब्रह्मांड की उत्पत्ति हुई थी सारी चीजें, ठीक है। चलो अब हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं।
नाइन, अ, 1892 में बाल्टीमोर मेरीलैंड में सदर्न नोवेल्टी कंपनी द्वारा खेल का पहला निर्माण किया गया था। व्हाट गेम वाज, यानी कि आप पूछ रहा है कि पहला जो गेम है, पहला जो खेल है वह कौन सा था जो कि सॉर्थन नोवेल्टी कंपनी ने बाल्टीमोर नॉर्वेलैंड में 1892 में स्टार्ट किया था। चलो चलिए आंसर करेंगे यहाँ पर ट्वेंटी फोर्थ का कौन सा आंसर आप लोगों का बिल्कुल सही होगा। देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पर सही आंसर करते हैं। बताओ बेटा। वेरी गुड, ठीक है, काफी बच्चे सही आंसर बता रहे हैं। तो बच्चों <clears throat> अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो आंसर क्या हो जाएगा, आपको बताना है कि ओजिया बोर्ड यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगर आप यहाँ पर ओजिया बोर्ड के बारे में बात करते हैं तो ओजिया बोर्ड कैसा होता था, लकड़ी की या गत्ते की एक स्लेट यहाँ पर इस तरीके की होती थी, ठीक है, गत्ते की या लकड़ी की एक इस तरीके से स्लेट यहाँ पर होती थी, ठीक है। और वहां पर आप देखते थे कि A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z ऐसे करके पूरे अल्फाबेट लिखा होता था। और यहाँ पर 1 से लेकर के 10 तक की डिजिट यहाँ पर लिखी हुई होती थी। और फिर उसके बाद एक लकड़ी का, एक लड़-, लकड़ी का इस तरीके से निडल बना हुआ होता था, तो इसको क्या किया जाता था, घुमाया जाता था या प्रेस किया जाता था, और इसी को क्या कहा जाता है यहाँ पर, ओजिया बोर्ड इसको यहाँ पर कहा जाता है। और जो बच्चे हैं, जो, जो बच्चे हैं यहाँ पर, अ, छोटे-छोटे से, वह जब डिजिट सीखते थे, अल्फाबेट सीखते थे, तो उस टाइम पर इस खेल का प्रयोग यहाँ पर किया जाता है, ठीक है, ठीक है दीपक। अब इसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, ठीक है पीयूष। अब हम यहाँ पर बात करेंगे कि किस बीमा विक्रेता ने 1884 में फाउंटेन पेन का आविष्कार किया था। अब बता दो जल्दी से, अब तुम्हारा फेवरेट क्वेश्चन आ गया है, जल्दी से बताना है यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों आंसर जो आपका होगा वह क्या हो जाएगा, आपको बताना है कि आंसर जो होगा वह यहाँ पर वाटरमैन बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। जो आप बार-बार यहाँ पर कह रहे थे ना, तो वाटरमैन यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब खुश हो गए सभी बच्चे, चलो तालियां बजा लो अब जल्दी से अपने अपने लिए। चलो ठीक है प्रियंका, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। मैं ठीक हूँ अतुल, थैंक यू। अब देखते हैं when was the first elevator build. अगर हम देखें तो जो पहला लिफ्ट है वह कब बनाया गया था, पहला जो लिफ्ट है वह कब यहाँ पर बनाया गया था। चलो जल्दी से बताएंगे यहाँ पर। हाँ बेटा, ये इनके रियल नेम ही है, ठीक है, रियल नेम ही है या इनके <laughs> बनावटी नाम नहीं है। चलो बताइए फटाफट से बच्चों 26 का कौन सा आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा? बहुत अच्छा आंसर की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो 1743 यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आगे हम यहाँ पर बात करते हैं 1950 में विकसित किया गया चार्ज कार्ड पहली बार अमेरिका में राष्ट्रीय स्तर पर कब स्वीकार किया गया था? चलो चलिए से आप लोग को यहाँ पर बताना है कि जो चार्ज कार्ड यहाँ पर बनाया गया वह अमेरिका में कब यहाँ पर उसको स्वीकार किया गया? Was the first to the accepted nationally in the US. किस तरह के चार्ज कार्ड को अमेरिका में सबसे पहले एक्सेप्ट किया गया? चलिए चलिए से बताना है ट्वेंटी सेवेंथ का कौन सा आंसर सही होगा? वेरी गुड। आंसर की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो आंसर क्या हो जाएगा? डी आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। तो आपको बताना है डिनर्स क्लब। तो डिनर क्लब्स जो यहाँ पर चार्ज कार्ड था उसी को ही सबसे पहले यहाँ पर एक्सेप्ट किया गया था। अब हम यहाँ पर जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। ठीक है, ठीक है, ठीक है अतुल, कोई बात नहीं अविनाश, कोई दिक्कत नहीं है, धीरे धीरे सब कुछ यहाँ पर आप सीख जाओगे, है ना, धीरे धीरे आप सब कुछ यहाँ पर सीख जाओगे, परेशान मत हो। चलो अब जल्दी से आंसर कर देंगे यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। देखते हैं कितने बच्चे यहाँ पर, बताओ बेटा जल्दी से बताओ यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। अच्छा एक बच्चा यहाँ पे पूछ रहा है कि मैम ये चार्ज कार्ड क्या होता है? तो बेटा जैसे अभी हम यहाँ पर अपना ATM card, debit card, credit card ये सब जो यूज करते हैं ना, वैसे ही क्या होता है चार्ज, उसी को ही चार्ज कार्ड यहाँ पर कहा जाता है। ठीक है, तो जो डिनर कार्ड था वो सबसे पहले यहाँ पर एक्सेप्ट किया गया था। ठीक है गुंजन मैम, साइंस के क्वेश्चन क्यों नहीं कराते हो? बेटा अभी ये साइंस के ही तो क्वेश्चंस हैं, ये साइंस के ही क्वेश्चंस हैं। चलो ट्वेंटी एट का बताना है आंसर जो होगा वह डी आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा, न्यूक्लियर रिएक्टर। तो अगर आप यहाँ पर बात करते हो एनरिको फर्मी के बारे में तो उन्होंने यहाँ पर परमाणु रिएक्टर के बारे में बात की थी। ठीक है, और अगर आप लोग को science heaven की क्लास स्टार्ट करनी है तो पंद्रह दिनों के बाद फिर से वह स्टार्ट हो जाएगी रात के दस बजे, परेशान मत हो। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन पहली बार 1889 में एक एस्ट्रॉयली द्वारा पेटेंट यहाँ पर कराया गया था? चलो जल्दी से आंसर करना है आप लोगों को ट्वेंटी नाइन्थ का कौन सा आंसर यहाँ पर सही होगा। ठीक है प्रियंका, चलो बच्चों जल्दी से बता देंगे यहाँ पर कौन सा आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा। ठीक है अतुल, गुंजन, नीलू, जल्दी से बताओ ट्वेंटी नाइन्थ का कौन सा आंसर होगा। आंसर की अगर आप यहाँ पर बात करते हैं तो आंसर क्या हो जाएगा? ए आंसर आपका यहाँ पर बिल्कुल सही होगा। ठीक है, तो अगर आप यहाँ पर बात कर रहे हो तो आपका जो ए आंसर है वह बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा। तो फटाफट से इसको आप यहाँ पर नोट कर लीजिए। चलिए तो प्यारे बच्चों आज की क्लास को हम इतना ही रखेंगे और इसके बाद हम कल के क्लास में मिलेंगे। और कल मैं आप लोगों को, जैसे कल मैंने आप लोगों को कराया था, यानी बीता हुआ कल, यानी यस्टरडे है ना, जो मैंने आप लोग को कराया था, जो भी GK/GS जिसमें हिस्ट्री वगैरह, पॉलिटी वगैरह, जनरल नॉलेज की जो कुछ भी था, वो अभी मैं आगे कंटिन्यू पंद्रह दिन भी कराऊंगी, ठीक है। उसके बाद आप लोगों का इस महीने में बायोलॉजी पूरा खत्म हो जाएगा, जो भी थ्योरी क्लास में सात बजे करा रही हूँ, और उसको हम बाद में फिर केमिस्ट्री भी करेंगे और फिर फिजिक्स भी करेंगे, ठीक है। तो सात बजे थ्योरी क्लास ही यहाँ पर चलती रहेगी। साथ में आपको ध्यान में रखना है कि अगर आप कुछ और टॉपिक पढ़ना चाहते हैं या स्टडी से रिलेटेड, सिलेबस से रिलेटेड जो कुछ भी आप दूसरा कोई टॉपिक पढ़ना चाहते हो जिसकी इंफॉर्मेशन आप यहाँ पर लेना चाहते हो, वो आप सभी कमेंट बॉक्स में छोड़ दिया करो, ठीक है, लिख दिया करो, कमेंट कर दिया करो। तो जैसे ही मैं उसको यहाँ पर पढ़ूंगी वैसे ही मैं फिर उसके ऊपर कोई वीडियो या जानकारी जो भी है वह आप तक पहुँचा दूंगी। Unacademy क्लासेस का जो लिंक है वो यहाँ पर नीचे आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओगे तो वहाँ पर लिखा हुआ है कि Unacademy लिंक जो Amrita ma'am की क्लासेस है, तो सामने लिंक लिखा है, तो आप सीधे वहीं पर पहुंच जाएंगे, ठीक है। चलिए तो कल की क्लास में फिर से मिलते हैं। आप सभी को पता है मेरा जो टाइमिंग है वो सारा आपको पता है, है ना, बारह बजे से लेकर के रात के ग्यारह बजे तक का टाइम टेबल आपको पता है। तो मेरे साथ ऐसे ही बने रहिएगा, तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you so much, take care, bye bye, good night.